तो कैसे हैं सिक्सर के चाहने वाले, विकेट के मतवाले, क्रिकेट के दीवाने? उम्मीद है कि ना आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं BangladeshPremierLeague 2023 मैच नंबर 40। अगर हम इस मैच की बात करें तो Rangpur Riders versus Chattogram Challengers के बीच में खेला जाएगा। अगर हम यहाँ पे Rangpur Riders की बात करें तो ये प्ले ऑफ में अपनी जगह बना चुके हैं, लेकिन इनको पता है अगर बचे हुए अपने मैच जीत गए ना तो टॉप पे भी जा सकते हैं। और भाई साहब टॉप पे कौन जाना नहीं चाहता, क्योंकि जो टॉप पे जाएगा उसको प्ले ऑफ में ना दो मौके मिल सकते हैं। Chattogram Challengers की बात करें, इनको पता है कि अपना ना किस्सा कहानी खत्म हो चुका है, हमको तो प्ले ऑफ में जाना वाना तो है नहीं, हम तो बाहर हो चुके हैं पहले ही। लेकिन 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 जो लास्ट मैच था ना, Rangpur Riders ने Chattogram Challengers को पांच विकेट से हरा दिया था। Chattogram Challengers सोचेगा ना जी ना, मतलब नहीं है आगे जाने का, बाहर हो चुके हैं, लेकिन पिछली हार का बदला तो ले ही सकते हैं ना। अगर तुमने मुझे हराया है तो कैसे हराया भाई साहब, क्योंकि हम चैलेंजर्स हैं, जहां भी जाते हैं सबको चैलेंज देते हैं। लेकिन Rangpur Riders ने रंग में भंग डाला और इनको मैच हरा दिया। तो Chattogram Challengers सोचेगा ना पिछली हार का बदला लेते हैं, और Rangpur Riders सोचेगा अरे आया बड़ा बदला ले रहे, तुझे पता है ना तेरा तो कुछ होना होना नहीं है, लेकिन हम हारे तो हमारे लिए मुश्किल हो सकती है टॉप पे जाने के लिए। हम तो टॉप पे जाने के लिए कुछ भी करें, चाहे रंग को भंग में बदलना पड़े, चैलेंजर को चैलेंज देना पड़े, कुछ भी करना पड़े, हम तो हर हाल में इस मैच को जीतना चाहेंगे। वैसे अगर हम इन दोनों टीमों की हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात करें तो अभी तक इनके बीच में ना 11 मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें से 7 मैच जीता Rangpur Riders ने और 4 मैच जीता Chattogram Challengers ने। यानी जो Rangpur Riders की टीम है ना, हमेशा Chattogram Challengers को चट्टू मतलब बना के भेज देती है, इन पे भारी पड़ती है। अगर बात करें जो ढाका का मैदान है, क्योंकि जो मैच है Shere Bangla National Stadium Dhaka में खेला जाएगा, तो छह मैच इनके बीच में यहाँ के मैदान पर खेले गए, जिसमें से तीन मैच जीता Rangpur Riders ने, तीन मैच जीता Chattogram Challengers. यानी जो Chattogram Challengers की टीम है, बाकी कहाँ पे कैसी परफॉर्मेंस करें नो डाउट, लेकिन जो Shere Bangla National Stadium है यहाँ पे जब Rangpur Riders आता है तो बराबर की टक्कर देती है Chattogram Challengers किसको, Rangpur Riders को। और अगर हम यहाँ पे लास्ट फाइव मुकाबले की बात करें तो Rangpur Riders ने तीन मैच जीता और Chattogram Challengers ने जीते दो। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पर भी बिल्कुल थोड़ा सा जो Rangpur Riders की टीम है ना वो Chattogram Challengers से बेहतर नजर आ रही है। तो Chattogram Challengers सोचेगा ना अरे यार मतलब हर बारी यही तो आगे दिख रहे हैं, तो ऐसा करते हैं कुछ अलग कर जाते हैं और हम इनसे आगे निकल जाते हैं। लेकिन जो Rangpur Riders की टीम होगी बोलेगी ना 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 ऐसा हम ना करने देंगे, क्योंकि हमें टॉप पे जाना भैया, क्योंकि हम हारे तो टॉप पे ना जा पाएंगे, तुम्हारा तो कुछ भी ना होना, तो कैसे भी करके हम इस मैच को जीतेंगे। तो भाई लोग क्या होगा आज के इस मैच में, चलो अपना एनालिसिस करके जानने की कोशिश करते हैं। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है। क्यों बनता है? क्योंकि आपको पता है मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी ना हूँ, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अगर आप ही सपोर्ट ना करेंगे कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए और भाई के लिए चांद तारे तोड़ के लाएगा ना जी, ऐसा कुछ भी ना होने वाला। आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ, तो आपको ही सपोर्ट करना पड़ेगा। और करना क्या है भाई साहब, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। और अगर आपको सभी मैचों में फायदे में रहना है तो मेरा Telegram भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि जिन भाइयों ने पहले से मेरा Telegram ज्वाइन किया वो काफ़ी ज़्यादा मजे में, काफ़ी ज़्यादा फायदे में है। तो आप पीछे क्यों भाई साहब, आप भी ज्वाइन करो, फायदा उठाओ। बस एक चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें।
तो भाई लोग ये जो मैच है ना Shere Bangla National Stadium Dhaka में खेला जाएगा। बीपीएल 2023 की बात करें तो अभी तक 17-18 मैच यहाँ के मैदान पे खेले जा चुके हैं, लेकिन ज़्यादा मैचों में क्या हुआ है, टारगेट चेंज हुआ, कम मैचों में टारगेट डिफेंड हुआ। ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा मैचों में टारगेट चेंज हुआ, बहुत ही कम मैचों में टारगेट डिफेंड हुआ, लेकिन फिर भी मतलब आसपास का मामला है। लेकिन ज़्यादा मैचों में क्या होते हैं, टारगेट चेंज होते हैं यहाँ के मैदान पर। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का वन फिफ्टी नाइन, एक सौ उनसठ रन। टारगेट चेज की बात करें वन फिफ्टी फाइव, एक सौ पचपन के नीचे स्कोर बनेगा तो दस मैच में से आठ मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 171, 171 प्लस स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 155 से 171 के बीच में स्कोर होगा तो आप समझ जाना अभी जो मामला है ना ये तो बराबरी का आ गया, चेंज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग यहाँ के मैदान पे जो मैच होता है ना थोड़ा सा आपको मीडियम स्कोरिंग देखने को मिलता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है वो ड्राई एंड हार्ड है, मतलब जब बॉल नया होता है ना तो बैट पे काफ़ी ज़्यादा अच्छे से आता है, लेकिन जैसे जैसे मैच आगे बढ़ता जाता है, जब बॉल पुराना हो जाता है और जब यहाँ का पिच थोड़ा सा टूट जाता है तो जो बॉल होता है ना बैट पे थोड़ा सा रुक कर आता है, क्योंकि उस टाइम पे जो कंडीशन होती है वो स्लो हो जाती है। तो जो स्पिनर गेंदबाज है उनकी बॉल थोड़ा सा नीचे भी रहती है, थोड़ा सा घुमाव भी मिलता है, तो स्पिनर्स के सामने बल्लेबाजी करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। और बाउंड्री लेंथ की बात करें तो 65 मीटर से 80 मीटर की बाउंड्री है, तो मतलब यहाँ की जो बाउंड्री है ना वो भी ठीक ठाक है, छोटी बाउंड्री नहीं है। तो स्पिनर्स को जब थोड़ा बहुत हेल्प भी मिलता है तो उनके सामने चौके छक्के लगाना इतना ज़्यादा आसान भी नहीं होता, इसलिए यहाँ पे जो मैच होता है थोड़ा सा आपको मीडियम स्कोरिंग मैच देखने को मिलता है। अगर हम आज के मैच में पावर प्ले स्कोर की बात करें तो आपको 49 से 54 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 150 से 165 के बीच में देखने को मिल सकता है। तो भाई लोग यहाँ के मैदान पे दोनों टीमों में ऐसी कौन सी टीम है जो आज के मैच में जबरदस्त परफॉर्मेंस करेगी और जो मैच होगा ना उसे उड़ा के ले जाएगी ढाका के मैदान पे। चलो हम ना ये जानने की कोशिश करते हैं दोनों टीमों की एनालिसिस करने के बाद। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे Rangpur Riders की, जिन्होंने अभी तक 10 मैच खेला, 7 मैच जीते, 3 मैच हारे, इनके 14 पॉइंट से प्ले ऑफ में जगह बना चुके हैं। लेकिन इनको पता है बचे हुए दोनों मैच जीत जाएंगे तो हम कहलाएंगे टॉपर और प्ले ऑफ में मिलेगा 2 मौका। तो भाई लोग इतनी जबरदस्त परफॉर्मेंस इन्होंने अभी तक करी कैसे, क्योंकि जो इनकी ओपनिंग जोड़ी है मोहम्मद नईम और रोनी तालुकदार। अगर हम यहाँ पे मोहम्मद नईम की बात करें तो जहां संभाल संभाल के खेलते हैं, भैया चल मैं संभाल के खेल रहा हूं, लेकिन रोनी तालुकदार से संभालने से कोई वास्ता नहीं है, इनका तो वास्ता है बस चौके छक्के लगाने से। ये आते हैं भर भर के चौके छक्के मारते हैं। कौन? रोनी तालुकदार। उसके बाद मेहंदी हसन आते हैं, मेहंदी हसन की भी वही कहानी। अगर रोनी तालुकदार मान लो चलो नाकाम रहे अपने मिशन में, जल्दी पवेलियन लौट गए बिना ज़्यादा चौके छक्के लगाए, तो मेहंदी हसन आते, कहते कोई बात नहीं, तेरा मिशन ना हम आगे लेके जाएंगे, तूने ज़्यादा नहीं मारा तो अब हम मारेंगे। तो मेहंदी हसन भी चौके छक्के चौके छक्के लगाते रहते हैं। मान लो ये दोनों जब आउट हो जाते हैं, जब पारी को संभालने की बारी आती है ना तो शोएब मलिक आते हैं, मोहम्मद नईम के साथ पारी को संभालते हैं। उसके बाद जब फिनिश करने की बारी आती है तो कप्तान नूरुल हसन एरोन जोन्स और शमीम हुसैन, ये तीनों आते हैं जबरदस्त तरीके से फिनिश करते हैं। शमीम हुसैन की बात करें तो काफी जबरदस्त फिनिशर है, नूरुल हसन भी वही कहानी है, एरोन जोन्स की भी वही कहानी है। तो जो इनकी बल्लेबाजी लंबी है, लेकिन लंबी होने के साथ साथ ना बढ़िया परफॉर्मेंस भी कर रहे हैं। बाकी गेंदबाजी की बात करें तो अजमतुल्लाह उमरजई जरूरत पड़ने पे बल्लेबाजी तो ठीक ठाक करते हैं, लेकिन गेंदबाजी काफी ज्यादा कमाल की कर रहे हैं। कौन? अजमतुल्लाह उमरजई। बाकी हारिस रऊफ की बात करें तो आप सबको पता है रफ्तार का सौदागर तो है ही, जो कि हमेशा बढ़िया गेंदबाजी करता है। हसन महमूद की बात करें, ये भी काफी ज्यादा जबरदस्त फॉर्म में बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं। तो जो यहाँ पे टीम है कौन सी, Rangpur Riders की टीम में सच में रंग में दिख रही है। चाहे बल्ले की बात करें तो इनके बल्लेबाज करें भैया हम तो पूरे रंग में रंगे हुए हैं। गेंदबाजों की बात करें तो गेंदबाज करें कि हम कौन सा रंग में ना रंगे हुए हैं, हम भी तो बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं। बाकी ऑलराउंडर्स की बात करें कहते हैं हम तो दोनों रंग में रंगे हुए, मतलब बल्लेबाजी भी अच्छी कर रहे हैं और गेंदबाजी भी अच्छी कर रहे हैं। तो अगर हम यहाँ पे Rangpur Riders की बात करें तो जबरदस्त खेल रहे हैं, इसीलिए जबरदस्त तरीके से मैचेस भी जीत रहे हैं। तो भाई लोग अगर हम यहाँ पे Chattogram Challengers की बात करें तो I think जो इनका किस्सा कहानी है ना वो खत्म हो चुका है। बहुत ही मुश्किल है कि ये प्ले ऑफ में अपनी जगह बना पाए। I think नहीं बना पाएंगे, अपने बचे हुए दोनों मैच जीत जाएंगे ना तब भी ये बाहर हो जाएंगे। तो ऐसा इनके साथ क्या हुआ कि मतलब ये प्ले ऑफ में जगह ना बना पा रहे हैं, बाहर हो गए पहले ही। क्योंकि भाई साहब जो इनकी बल्लेबाजी हो या गेंदबाजी दोनों इस सीजन ना काफी ज्यादा स्ट्रगल करती नजर आई। किसकी? Chattogram Challengers की। अगर हम यहाँ पे इनकी ओपनिंग जोड़ी की बात करें, उस्मान खान और मेहंदी मारूफ। उस्मान खान की बात करें तो लगभग फिर भी सभी मैचों में ठीक ठाक बल्लेबाजी करिए, कुछ मैच हटा के। लेकिन मेहंदी मारूफ की बात करें तो अभी इनको कुछ टाइम से मौका मिला, जब मौका मिला तो किसी मैच में बढ़िया परफॉर्मेंस करे, किसी मैच में बढ़िया परफॉर्मेंस ना कर पाई। बाकी अगर हम यहाँ पे मिडिल ऑर्डर की बात करें तो दरविश रसूली और अफीफ हुसैन, ये दोनों तो काफी ज्यादा बढ़िया बल्लेबाज है। दरविश रसूली की बात करें तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस करी भी, और अफीफ हुसैन की बात करें तो इन्होंने भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस करे, लेकिन जब फिनिश करने की बारी आती है तो ख्वाजा नफाई की बात करें तो अच्छे से फिनिश ना कर पाए। कप्तान सुआगता होम की बात करें तो ये भी अच्छे से फिनिश ना कर पाए। मतलब जो इनकी ओपनिंग जोड़ी है वो भी किसी मैच में बढ़िया चलती, किसी मैच में नहीं चलती बढ़िया। जो मिडिल ऑर्डर के एक दो बल्लेबाजी वो थोड़ा सा लड़ाई करते हैं, लेकिन जब बारी आती है अच्छे से फिनिश करने की तो फिनिश भी ना कर पाते। जब ऐसी बल्लेबाजी होगी तो भैया आपको मैच तो हारना पड़ेगा। बाकी अगर हम यहाँ पे गेंदबाजी की बात करें, पिछले साल जो मृत्युंजय चौधरी थे ना काफी ज्यादा जबरदस्त गेंदबाजी कर रहे थे, लेकिन इस बारी की बात करें तो काफी फीके फीके से नजर आए। मेहंदी हसन राणा की बात करें, जियाउर रहमान की बात करें, सभी गेंदबाजों की वही कहानी रही, मतलब थोड़ा सा फीके फीके नजर आए, अपने दमखम के हिसाब से उतनी अच्छी गेंदबाजी ना कर पाए। एक आधा दो मैच में बढ़िया गेंदबाजी करी थी और ये जो मैच था उसको जीत भी गए, लेकिन एक दो मैच में बढ़िया गेंदबाजी करी, एक दो मैच जीते, बाकी के मैचों में अच्छी गेंदबाजी ना कर पाए तो बाकी के मैच हार गए। तो अगर हम यहाँ पे Chattogram Challengers की बात करें तो बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों जगह से इस बारी स्ट्रगल करते नजर आई, इसलिए ना ये मतलब सीजन खत्म होने से पहले कब बाहर हो गए इनको पता ही ना चला। तो भाई लोग अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपैरिजन करें तो जो Rangpur Riders की टीम है ना Chattogram Challengers से काफी ज्यादा बेहतर नजर आ रही, क्योंकि जहां पे चट्टोग्राम चैलेंजर स्ट्रगल करती नजर आ रही, Rangpur Riders की टीम है ना लगातार सभी मैचों में बढ़िया परफॉर्मेंस करती नजर आ रही। तो हमने यहाँ पे एनालिसिस कर ली, अभी वो जानते हैं आज के मैच में क्या हो सकता है, कौन सी टीम ये जो मैच है उसे अपने नाम पे कर सकती है। लेकिन उसके लिए भाई का चैनल सब्सक्राइब करना तो बनता है ना, क्योंकि आपका भाई आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करता है और आपको ये भी पता मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी भी नहीं हूँ, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अगर आप ही सपोर्ट ना करेंगे भाई का तो कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए? ना जी, कोई भी ना आएगा। करना क्या आपको, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। तो भाई लोग सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियमानुसार अगर हम इस मैच की बात करते हैं, जो मैच है ना वो 70 एंड 30 का, 70 Rangpur Riders and 30 Chattogram Challengers. तो अगर आप यहाँ पे चाहें जो मजबूत टीम है Rangpur Riders उसके साथ जा सकते हैं, लेकिन मैं अपनी बात को तो भाई लोग मुझे ऐसा लगता है ये जो मैच है ना Chattogram Challengers अपने नाम पे कर सकता है। देखो भाई लोग इसमें काफ़ी ज़्यादा रिस्क है, अगर आप रिस्क ले सकते हैं तो मेरे साथ आ सकते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है ये जो मैच है ना Chattogram Challengers अपने नाम पे कर सकता है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा, क्या बोलूंगा, मेरा Telegram ज्वाइन करने के लिए। क्यों ज्वाइन करना, क्योंकि इस मैच की जो फाइनल prediction होगी ना वो आपको मेरे Telegram पे मिलेगी। जिन लोगों ने पहले से मेरा Telegram ज्वाइन किया वो काफ़ी ज़्यादा मजे में, काफ़ी ज़्यादा फायदे में। तो आप भाई साहब पीछे क्यों हो, आप भी ज्वाइन करो, फायदा उठाओ। बस एक चीज़ का ध्यान देना, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना काफ़ी ज़्यादा नकली Telegram चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.